मिनी कुंभ कहे जाने वाले रामदेवरा मेले से एक के बाद दूसरी बड़ी खबर आ रही है। हालाँकि हालात पुलिस और सेना के काबू में हैं, लेकिन इस तरह की दोनों घटनाएँ से दहशत जरूर फैली है। दरअसल जैसलमेर जिले में स्थित रामदेवरा में मेला जारी है और देश भर से लाखों भक्त अब तक जो हैं बाबा रामदेवरा के दर्शन कर चुके हैं, लेकिन देर रात और आज सवेरे हुई दो घटनाओं से कुछ लोग जो हैं डर भी रहे हैं। जैसलमेर जिले के रामदेवरा में चल रहे मेले में मंगलवार रात साढ़े नौ बजे बम धमकाने की धमकी दी गई है। जैसलमेर के एसपी सुधीर चौधरी ने बताया कि जीआरपी के हेड कांस्टेबल को पोखरन रेलवे स्टेशन पर एक पर्ची मिली थी, जिसमें लिखा था कि कपड़े के बने घोड़े लेकर आ रहे यात्रियों की जाँच कीजिए, उसमें बम हो सकता है। मैं डरते हुए जो है बाथरूम में बैठकर ये लिख रहा हूँ, आप लोग बीएसएफ और पुलिस को सूचना दो। आतंकी मंदिर को जो है घोड़े में बम रखकर उड़ा सकते हैं, आप लोग सब जो है सबको चेक कीजिए। जिसके बाद जो है पुलिस और इमरजेंसी रिस्पांस टीम ने मेला स्थल और आसपास के एरिया में छानबीन की है। हालाँकि पुलिस को कोई जो है संदिग्ध वस्तु नहीं मिली है। कुछ दिन पहले जयपुर में भी इस तरह के झूठी धमकी वाले मामले सामने आए थे। धमकी के बाद मंदिर को खाली कराया गया। बा, बाबा रामदेव समाधि समिति द्वारा चढ़ाए गए कपड़े के छोटे और बड़े घोड़े ट्रैक्टर में भरकर जो है मंदिर से दो किलोमीटर दूर रणुजा कुएँ पर ले गए हैं। जोधपुर से IRT emergency response team commando की टीम भी जो है रात बारह बजकर पचास मिनट पर जो है रामदेवरा पहुँची। उन्होंने मंदिर के आसपास जो है तलाशी भी की है। रात भर मंदिर में श्रद्धालुओं की जो है जाँच की गई। पोखरण के डिप्टी एसपी भवानी सिंह ने बताया कि सुरक्षा की दृष्टि से सभी आवश्यक कदम उठाए गए हैं और एजेंसियां अलर्ट है। वह वहीं जो है बाबा रामदेव जी के दर्शन के लिए वीवीआईपी भी जो है पहुँच रहे हैं। बीते दिनों लोकसभा स्पीकर ओम बिरला भी जो है रामदेवरा दर्शन करने के लिए पहुँचे भी थे। वहीं बुधवार को राजस्थान के पशुपालन मंत्री जोराराम कुंपावत भी जो है बाबा रामदेव जी की समाधि के दर्शन करने के लिए रामदेवरा जो है आ रहे हैं। एसपी सुधीर चौधरी ने बताया कि फिलहाल इस धमकी को शरारत का हिस्सा माना जा रहा है, लेकिन सुरक्षा को लेकर पूरी सतर्कता जो है बरती जा रही है। इस घटना के कुछ घंटे बाद ही जो है अब जैसलमेर से दूसरी खबर आ रही है। अब रामदेवरा मेले के और ले जाने वाले रास्ते पर जिंदा जो है बम मोटार मिला है। चाचा रामदेवरा मार्ग पर मिले इस बम के बारे में जो है पुलिस अधिकारियों को सूचना दी गई है। ये आधा मिट्टी में धंसा हुआ है। सेना को जो है इसकी सूचना दी गई है और बम निरोधक दस्ते की टीम को भी जो है बुलाया गया है। सेना और पुलिस अधिकारी जो है मिलकर हालात काबू में कर रहे हैं। अब जो है मेले में अतिरिक्त सावधानी जो है बरती जा रही है।